हेलो एवरीवन, उम्मीद कर रहा हूँ सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। तो हम लोग आज पढ़ेंगे nilgiri tahr project के बारे में। भैया भारत में पहला nilgiri tahr project आया है। न्यूज़ तो सुनी ली होगी आपने, बट बात वही है ना कि न्यूज़ तो न्यूज़ ही रह जाएगी, काम की इन्फॉर्मेशन तो बाद में मिलेगी ही मिलेगी और पढ़ना भी पड़ेगा, क्योंकि न्यूज़ तो क्या है कि अब एकदम एज it is news उठ के एग्जाम में आ जाए तो मुश्किल है, बट उससे रिलेटेड थोड़े से हमें बेसिक आइडियाज़ होने चाहिए। तो क्या क्या काम काम की चीज़ें हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहली कहानी है कि nilgiri tahr, तो कई बार तो यदि नहीं पढ़ा है, नहीं सुना है, तो इमेज ही नहीं दिमाग में आएगी कौ, कौन किसके बारे में बात हो रही है। तो भैया ये जीव है, आईयूसीएन के दृष्टिकोण से ये इंडेंजर्ड कैटेगरी का जीव है। बहुत ध्यान रखना पड़ रहा है क्योंकि ये उस क्षेत्र में, दक्षिण भारत के क्षेत्र में अपने आप में काफ़ी महत्व रखता है। कीस्टोन स्पीशीज़ कह सकते हो आप, या एक कुंजी प्रजाति या ऐसी प्रजाति जिसके आधार पर और भी सब प्रजाति डिपेंड कर रही हूँ। जी हाँ, वहाँ के इकोसिस्टम को डिफाइन कर रही हूँ। तो इसका होना या इसका संरक्षण अब बहुत ज़रूरी है। देखो पर्यावरण में क्या होता है ना कि मतलब फूड चेन्स होती हैं, है ना, फूड वेब होता है कि एक स्पीशीज़ पर दूसरी स्पीशीज़ आश्रित रहती है, और इसके होने से भी नीचे की जितनी भी स्पीशीज़ है वो कंट्रोल रहती है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि ये कोई ग्रास खा रही है, तो यदि ये यहाँ से चली जाती, मतलब यहाँ पर ये नहीं है, तो वो ग्रास की प्रजाति हो सकती बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, वो ग्रास इतना बढ़ जाए कि दूसरी प्रजातियों को मौका ना मिले बढ़ने के लिए। ये खत्म होने से इनको इसका भक्षण जो भी कर रहा होगा ऊपरी वाला जीव, टाइगर है वहाँ उन क्षेत्रों में, तो उनका सर्वाइवल कठिन हो जाएगा। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो कनेक्टेड होती हैं, और एक स्पीशीज़ के जाने से पूरा इकोसिस्टम यदि वहाँ का डिस्टर्ब हो जाता है तो उसका कंजर्वेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बेसिक ज्ञान हम लोग सबसे पहले लेंगे कि तमिलनाडु राज्य है वो, जो आपको याद रखना है कि जो स्टेट कौन सा है, तो तमिलनाडु स्टेट है जिसने सबसे पहला इनिशिएटिव लिया है, first of its kind initiative, कि भैया कंजर्वेशन करना है हमें nilgiri tahr का। nilgiri tahr ये तमिलनाडु राज्य का स्टेट एनिमल भी याद रखना है। तीन पॉइंट बता दिए मैंने। तमिलनाडु राज्य ने लॉन्च किया है, nilgiri tahr को कंजर्व करना है, स्टेट एनिमल है, ठीक है। 2022 से 27 तक का ये इन्होंने टारगेट लिया है कि इसको हम करेंगे कंजर्व। फंड जो है वो वहीं से आपको तमिलनाडु सरकार से आपको मिलने वाला है। पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का काफ़ी ज़्यादा इसमें रोल रहेगा। इसके साथ साथ तमिलनाडु जो स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो एक सर्वे करेगा पहले इस पूरे तहर वाले रीजन को, और देखेगा कि भैया कहाँ पर क्या है, क्या कमी, क्योंकि जब तक आप सर्वे नहीं करोगे तब तक आप उनकी जो पॉपुलेशन है, ठीक है, उसको समझ नहीं पाएंगे, उसका उसके बारे में जानकारी हासिल नहीं कर पाएंगे। तो सर्वे निकालेंगे, टेलीमेट्री उनकी स्टडीज़ करेंगे, ताकि हम लोग जो है कहीं पर जहाँ कम हो रहे हैं nilgiri tahr, या कहाँ कहीं पर यदि जनसंख्या कम भी हो रही है तो उसको वहाँ री इंट्रोड्यूस कर सकें वहाँ पर, क्योंकि यदि कहीं पर ख़त्म हो गई है या जहाँ नहीं मिल रही है वहाँ दोबारा यदि हम उसको इंट्रोड्यूस करा रहे हैं तो वहाँ का इकोसिस्टम दोबारा बेहतर स्थिति में आ सकता है, ठीक है। और क्या क्या खतरे हो सकते हैं, कहाँ कहाँ पर थ्रेट्स का अप्रॉक्सीमेशन हो सकता है, किन किन क्षेत्रों में खतरे की स्थिति बन सकती है, उन सब चीज़ों को आइडेंटिफाई करना, तभी तो हम कंजर्व कर पाएंगे। और साथ में जो है लोगों तक ये पब्लिक अवेयरनेस पहुंचाना कि इनका होना भी बहुत ज़रूरी है। तो ये कंजर्वेशन रिजर्व आप ओपन कर तो रहे हैं, लेकिन साथ में क्या जरूरी है इसमें, साथ में जरूरी है कि कंजर्वेशन तो करने में क्या, सबसे पहले सर्वे, सर्वे के बाद में वहां देखेंगे हम कि कहाँ कहाँ पर क्या जनसंख्या कितनी है, कहाँ कम हो रही है, वहां उनको रीइंट्रोड्यूस कराएंगे। जी हाँ, उसके बाद में उनके जो पॉसिबल थ्रेट्स हैं वहां उनको क्या क्या खतरा हो सकता है उसको आइडेंटिफाई करेंगे, लोगों तक अवेयरनेस पहुंचाने का काम करेंगे। यह है सर कंजर्वेशन का पैटर्न, ठीक है। अब बात करेंगे थोड़ा सा nilgiri tahr के बारे में, ठीक है। इसको नीलगिरी एबेक्स भी बोला जाता है, ठीक है, याद रखना। वराई नायडू करके भी आपको मिलेगा ये, वराई अडू करके ये प्ले वर्ड है, मतलब इसको it is also known as. IUCN endangered की स्थिति, मतलब ये एक तरह से आप कह सकते हो कि संकटग्रस्त प्रजातियों में आता है, ठीक है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में ये शेड्यूल वन में रखा गया है। शेड्यूल वन मतलब highest level of protection. CITES का अपेंडिक्स की यहाँ कोई मेंशन किया जाता नहीं है, तो ध्यान रखना। तो wild life protection act schedule one, IUCN endangered, Varayadu करके भी इसको बोला जा रहा है, स्टेट एनिमल है तमिलनाडु का। ये सारे फैक्ट्स याद रख लेना भैया for the prelim examination. Mountain grassland का हैबिटेट लगता है, थोड़ा घास तो चाहिए सर, तो ये हैबिटेट का थोड़ा सा ये भी याद रख लेना, इसको घुमा के क्वेश्चन आ सकता है। साथ में भारत का ये जो दक्षिण वाला भाग है जहां ये मिल रहा है, ये जो फॉरेस्ट एरिया बोला जा सकता है, शोला फॉरेस्ट, टेम्परेट फॉरेस्ट होते हैं शोला फॉरेस्ट। टेम्परेट फॉरेस्ट का मतलब क्या होता है, जहां पर टेम्परेचर थोड़ा सा कम है, ट्रॉपिकल वाले फीचर्स ना दिखें, ऊंचाई पर मिल रहा है तो 1500 मीटर की हाइट पर आपको देखने को मिल रहा है ये, तो ये फॉरेस्ट को शोला फॉरेस्ट भी कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो शोला फॉरेस्ट के रीजन में मिलने वाला, शेड्यूल वन में पाए जाने वाला, तमिलनाडु का स्टेट एनिमल, आईयूसीएन के अकॉर्डिंग इंडेंजर्ड, वराइडू या नीलगिरी इबेक्स जिसको हम लोग कह रहे हैं, ये सब ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट बात। उसके बाद में एंडेमिक रीजन है, मतलब उसी क्षेत्र में पाए जा रही है, ऐसा नहीं कि आप इसको छत्तीसगढ़ में ले आए, मध्य प्रदेश में ले आए तो गड़बड़ है सर, ये चीज़ वहां देखने को नहीं मिलेगी आपको। Now coming to the part कि भाई वेस्टर्न घाट के आधार पर भी यदि कोई बात कर लेता है तो southern part of western Ghat, ठीक है, दक्षिण वाले हिस्से में अपने को ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद में जो है नॉर्मली यदि हम लोग देखें तो आप मतलब एक तरह से अनगुलेट प्रजातियों में यदि आए जिसके खुर जनरली होते हैं तो लगभग बारह स्पीशीज जो भारत है उनमें से एक ही आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद में एक सैडल भी ऊपर दिखाई देगा, मतलब उसके ऊपर नॉर्मली आप देखोगे कि this species develop a light grey area saddle on their backs, मतलब पीठ के ऊपर वाले क्षेत्रों में आपको एक सैडल पैटर्न दिखेगा, इसको सैडल बैक्स भी कहते हैं, ठीक है। इसके बाद में कुछ ढाई से तीन हज़ार के आसपास nilgiri tahr आपको मिलने को मतलब मिलेंगी। उसके बाद में लगभग जो पहले से शोला फॉरेस्ट में पाया जाता था, लगभग लगभग वहाँ पर कहीं कहीं चौदह परसेंट ऐसे क्षेत्र है जहाँ पर वो की जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुई है, ठीक है। ये लिस्ट है जहाँ पर ये मिलेगा nilgiri tahr, तब लिस्ट तो ऐसे समझ में आएगा नहीं, तो आप नोट डाउन कर सकते हो, मैप वाइज मैंने यहाँ पर थोड़ी बहुत मदद कर दी है। तो <clears throat> सबसे महत्वपूर्ण सर इराविकुलम नेशनल पार्क, सबसे ज्यादा जनसंख्या यहाँ मिलेगी। तो कभी ऐसे इंडिविजुअल क्वेश्चन भी आ जाए, मतलब जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है उनके द्वारा भी कंजर्वेशन एफर्ट लगाया गया है nilgiri tahr का, ध्यान रखना। प्रॉपर सर्वे वगैरह कराया गया है। एराविकुलम में सबसे ज्यादा इनको जो है nilgiri tahr की जनसंख्या देखने को मिली है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड से रिलेटेड भी स्टेटमेंट आ जाए ना तो ध्यान रखना इस चीज को कि ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो एराविकुलम नेशनल पार्क में मिलेगा ये, मतलब नहीं तो कई बार हम क्या सोचते हैं कि नीलगिरी में है, nilgiri tahr नाम है तो नीलगिरी नीलगिरी में मिलेगा। अरे नीलगिरी तो मिलेगा, हमें मालूम है यहाँ ऊपर है नीलगिरी, लेकिन उसके अलावा भी आसपास के क्षेत्रों में पाया जाता है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो एराविकुलम। वो थोड़ी है कि भैया जो है मैं तो सिर्फ नीलगिरी में मिलेंगे तो यहीं आसपास ही मिल, भाई आसपास चल सकता है, उसके लिए कोई बाउंड्री मत रखो, ठीक है, घूमने दो सौ। Grizzled squirrel wild life sanctuary जो रिसेंटली टाइगर रिजर्व के नाम से फेमस हुआ था, तो वहां पर हम लोग जो है ये grizzled squirrel wild life sanctuary में मिलेगा। अन्नामलाई जो टाइगर रिजर्व है वहां पर तमिलनाडु में, यहाँ पर भी लिख लेना। Next one is Mukurthi, Tamil Nadu में, यहाँ पर भी, मतलब उसके आसपास की सारी चीजें। चिनार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी केरला का है, इदुक्की डिस्ट्रिक्ट ऑफ केरला लिख लेना, यहाँ भी मिल जाएगा केरला में। पराम्बिकुलम में केरला, मतलब कल को बोले कि सिर्फ नीलगिरी में मिलेगा तो मुश्किल है भैया, और भी जगह जगह है, ठीक है। तो पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व का क्षेत्र भी देखने को मिलेगा। पेरियार नेशनल पार्क केरला वाला अपने को ये पता होना चाहिए, यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा कार्डेमम हिल्स में। कलक्कड़ मुंदथरई, कलक्कड़ मुंदथरई टाइगर रिजर्व, इसको भी आपको याद रखें, ठीक है। पालनी हिल्स वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगा। तो ये सारी कहानी, मतलब फिर से एक बार मैं फिर से फिर से फिर से फिर से फिर से जल्दी एक बार और लिख लो। देखो एराविकुलम नेशनल पार्क, उसके बाद में ग्रिजल्ड स्क्वेरल, ठीक है, तमिलनाडु, अन्नामलाई तमिलनाडु, मुकुर्ती तमिलनाडु, चिनार वाइल्ड लाइफ केरला में आ जाना, पराम्बिकुलम केरला में आ जाना, पेरियार केरला में आ जाना, उसके बाद में कलक्कड़ मुंदथरई नीचे आना पड़ेगा, कलक्कड़ मुंदथरई तक nilgiri tahr का क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा, और पालनी हिल्स, ठीक है। अब इसमें एक इन्फॉर्मेशन और पढ़ लो यार कि मतलब nilgiri tahr तो है तो nilgiri biosphere reserve में मिल रहा है कि नहीं, है ना। तो nilgiri biosphere reserve में थोड़ा सा पहले तो ये देखो इधर आप लोग, एक तो आपको ये मुकुर्ती नाम अच्छे से याद रखना है, है ना, मुकुर्ती, ठीक है, मुकुर्ती याद रख लोगे। उसके बाद में ये आप लोग अन्नामलाई पढ़ लेना। ये क्यों बता रहे हो सर मुकुर्ती और अन्नामलाई, आप लोग बता रहा हूँ। देखो नीलगिरी जो बायोस्फीयर रिजर्व है, बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी का ये जो बायोस्फीयर रिजर्व है ना, मतलब नॉर्मली यदि इसको हम लोग ये ऐसा मैं बनाऊं और ये केरला है, ये तमिलनाडु है, ये कर्नाटक है, तो ये क्षेत्र nilgiri biosphere reserve का है। तो nilgiri biosphere reserve में आप देखना ये मुदुमलाई आता है, मुकुर्ती आता है, ये मुदुमलाई और मुकुर्ती यहाँ वाला क्षेत्र, और सत्यमंगलम क्षेत्र मतलब यहाँ पर। तो ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि नीलगिरी में कौन कौन शामिल हैं nilgiri biosphere reserve. तो तमिलनाडु के तीन इंफॉर्मेशन याद रखना। नागरहोल और बांदीपुर नेशनल पार्क यहाँ पर, ये कर्नाटक के क्षेत्रों में अपने को याद रखना है, ठीक है। अब मैं ये नहीं बता रहा हूँ क्या nilgiri tahr है, मैं टॉपिक चेंज कर लिया मैंने। nilgiri biosphere reserve में कौन कौन आता है वो पढ़ रहे हैं अपन। तो कर्नाटक के दो नेशनल पार्क याद रखने हैं। केरला में साइलेंट वैली, अरालम और वयनांद।
और करीमपूजा, ये वाली एक लिस्ट और बना लेना। मतलब अब nilgiri tahr न्यूज़ में तो nilgiri biosphere reserve के नाम से कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है, तो ये थोड़ा सा याद रखना कि इनके अंतर्गत ये ये सब आता है, ठीक है। तो ये जो है ये केरला का है। केरला में कौन कौन शामिल है nilgiri biosphere reserve में, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में? तो साइलेंट वैली है, अरालम है, वयनाड है, करीमपुजा क्षेत्र है, ठीक है। उसके बाद में मुदुमलाई, मुकुर्ती, सत्यमंगलम, नागरहोल, बांदीपुर। मतलब ये है कि इन सब क्षेत्रों तक जो है, मान लो तमिलनाडु और केरला की भी बात कर ले तो इन रीजन तक भी वो nilgiri tahr पहुंच सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन ये लास्ट की जो स्लाइड है ये नीलगिरी, ये बायोस्फीयर रिजर्व की है। Biosphere reserve, Nilgiri biosphere reserve के अंदर कौन कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज आते हैं, तो तमिलनाडु के ये तीन कर लेना और ये कर लेना और ये कर लेना। अब जैसे तमिलनाडु में क्या पढ़ा अपन ने, मुदुमलाई, मुकुर्ती और सत्यमंगलम, ठीक है। अब जैसे ही अभी मैं बता रहा था इसमें ऊपर नॉर्थ में कि एक तो जो है आपको मुकुर्ती ये मिल गया और उसके ऊपर ये वाला और नॉर्थ में आओगे आप तो एराविकुलम जैसे आ गया। तो अभी कल को कोई बोले कि एरावली एराविकुलम nilgiri biosphere reserve में आता है क्या, तो नहीं आता, नीचे आता है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा इसमें, ठीक है। तो साउथ इंडिया में जितने भी ये प्रोटेक्टेड एरियाज हैं भैया, इनको अपने को याद रखना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ पर चीज़ें जो है मिल रही हैं। तो ये लिस्ट है जहाँ पे मेन स्पॉट nilgiri tahr जो है अपने को देखी गई है, एराविकुलम में, मुकुर्ती में, अन्नामलाई में, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना। तमिलनाडु, चिन्ना, मतलब तमिलनाडु की कहानी हो गई है। चिनार ग्रिजल्ड वाला चिनार केरला का है, ग्रिजल्ड वाला अपना तमिलनाडु का रहेगा। पराम्बिकुलम शोला केरला का है, पेरियार केरला का है, कलक्कड़, मुंदुथरई और पालनी हिल्स, ये सब तमिलनाडु के। तो ये लिस्ट आप लोग एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक का जो है हम लोगों का डिस्कशन हो चुका है। मतलब nilgiri tahr को सिर्फ इतना ना पढ़ें कि इंडेंजर्ड है और IUCN में है और अपने जो है शेड्यूल वन में, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें जो है हमने इस वीडियो में डिस्कस करी। उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आया होगा। ये सारे प्लेसेस अच्छे से कर लेना, इनको मैंने मैप में दिखा दिया है। और बाकी unacademy पर सारे सब्सक्रिप्शंस के लिए you can use the code S G Y T one zero, इस डिस्काउंट कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Thank you.